एक बार हम मामा जी थे, बक्सर वाले मामा जी, मामा जी तो प्रणम्य, इतने सारा भारत में उनके नाम, उनके क्या कहें, उनकी विद्वत्ता, उनके अनुभव, उनके हैं, हम तो उनके छोटा सा बच्चा जैसे, उनके चरण धूल के समान नहीं है। एक बार एक भक्त जा रहे थे मामा जी के पास, हमने बोला आप मामा जी से पूछ के आना जो किस समय जाने से मिलेंगे हम। तो बोलता अच्छा ठीक है। हम रहे थे उस समय चंद्र सरोवर। ये आधा घंटा बाद, आधा घंटा समय पहले वो मोटरसाइकिल लेके आए थे भक्त, फरीदाबाद रहता है। हमने कहा जो मामा जी से आप पूछ के आना, मामा जी ए, उनसे कब मिल सकते हैं, उनके चरण दर्शन करने हम आने की इच्छा है। यह नाइनटीन नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स की बात है। तो आधा घंटा पीछे हम ठहरे हैं, पीछे आके देखते हैं एकदम लंबा चौड़ा एक साधु दंडवत साष्टांग के पड़े हैं। हम बोले सुबह सुबह कौन आया, यहाँ तो कोई आते नहीं है। फिर बहुत समय पीछे से उठे, देखते हैं मामा जी। हम बोले हम आपके दर्शन करना चाहते थे मामा जी, आप ऐसे इस तरह से बोलते, देखिए हम तो जब खबर पहुंचा हम देखे आप क्यों जाएंगे, चलो हम ही क्यों ना जाके दर्शन करें आपकी, तो इसीलिए हम ही आ गए। और हमने ऐसे लज्जित हो गए, माने क्या कहें, मिट्टी में मिल गए, जैसे मिट्टी में मिल गए। इतने बड़े महापुरुष देखो, लेकिन इतने दीनता, इतनी कोई रकम अभिमान के लेश मात्र है नहीं। हाँ, तो साधु बनना इतना सहज थोड़ी है।